नमस्कार दोस्तों, aapkistudy YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं प्रेम रंजन झारखंड के जनजातीय विद्रोह में एक टॉपिक है जिसका नाम है ताना या tana bhagat andolan, जो 21 अप्रैल 1914 ईस्वी में प्रारंभ हुआ था। दोस्तों, झारखंड के एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण ये टॉपिक है, इसलिए इसे विस्तारपूर्वक बताने का प्रयास कर रहे हैं और इसे आप ध्यान से देखेंगे। दोस्तों, मुख्य रूप से आपको इसमें मेन जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में जो आता है उसके बारे में आपको जानकारी देने जा रहे हैं। दोस्तों, देखेंगे इसमें कि जो इसका ताना या टाना जो नाम पड़ा उसके बारे में थोड़ा सा बताने का प्रयास कर रहे हैं। दोस्तों, इसका ताना का मतलब आप जानते ही होंगे, इसका मतलब होता है खींचना, ठीक है, अपने ओर खींचना, अपने ओर लाना इसका मुख्य मीनिंग है, इसका शाब्दिक अर्थ है। तो दोस्तों, इसमें खींचना शब्द जो है वो कैसे उत्पन्न हुआ उसके बारे में बता रहे हैं। तो जो आदिवासी लोग थे, जो आदिवासी जनजाति लोग थे, मुख्य रूप से अपने समाज से धीरे-धीरे बिखर रहे थे, धीरे-धीरे अलग हो रहे थे, इसलिए ये आंदोलन चला। इसीलिए इसका नाम जो है टाना या tana bhagat andolan नाम रखा गया। दोस्तों, जो आप देख रहे हैं यहाँ 21 अप्रैल 1914 ईस्वी में चला, जो jatra bhagat के नेतृत्व में चला, जो यह मुख्य रूप से 21 अप्रैल 1914 ईस्वी से प्रारंभ किया गया था, जो गुमला से चला था। उसके बाद रांची, मांडर, पलामू, इन सभी क्षेत्रों में धीरे-धीरे फैल गया। अंततः सरगुजा भी आकर के धीरे-धीरे ये आंदोलन फैल गया। दोस्तों, 1914 ईस्वी आप देख रहे हैं, ये पूर्ण रूप से बिरसा मुंडा जो आंदोलन चला था उसके बाद ये आंदोलन आता है, उसका विस्तार ये आंदोलन को tana bhagat andolan को माना जाता है। दोस्तों, यहाँ देख रहे हैं कुल मिलाकर के आप 1914 ईस्वी में जब प्रारंभ होता है तो उस समय 1915, 1916 ईस्वी में महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत आते हैं और महात्मा गांधी का जितना भी रूल रेगुलेशन था, जैसे सत्याग्रह, अहिंसा, ये सब जो था वो पूर्ण रूप से जो टाना भगत जो लोग अनुयायी लोग थे, समर्थन जो कर रहे थे, जो सहयोग कर रहे थे, पूर्ण रूप से इनके कथनानुसार जो ये उस समय आंदोलन में जो जो करते थे वो पूर्ण रूप से अपनाए। देखेंगे आगे चल करके कि टाना भगत जो लोग थे वो महात्मा गांधी को पूर्ण सपोर्ट किए, पूर्ण सहयोग किए। इसलिए माना जाता है कि गांधी जी के आह्वान पर आगे चल करके इनका बहुत सपोर्ट किए, बहुत सहयोग किए। ठीक है, ये बात को ध्यान देना होगा। दोस्तों, Jatra bhagat का जन्म जो हुआ था 2 अक्टूबर अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में हुआ था, इसलिए महात्मा गांधी का जन्म भी 2 अक्टूबर को हुआ था। और जो Jatra bhagat है, tana bhagat andolan का नेतृत्व कर रहे हैं, तो मुख्य रूप से 2 अक्टूबर का इनका भी जन्म हुआ, ताना भगत का, सॉरी Jatra bhagat का। और 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी, 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को महात्मा गांधी और 2 अक्टूबर अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी को Jatra bhagat का जन्म हुआ। इसलिए इनका पूर्ण रूप से अगर माना जाए तो महात्मा गांधी के साथ जो परस्पर संबंध था वो बहुत अच्छा था। महात्मा गांधी का जो रूल रेगुलेशन था आंदोलन करने के लिए वो ताना भगतों लोग ने अपना लिए थे। इन सभी बातों का आपको ध्यान रखना होगा। दोस्तों, आगे चलकर के देखते हैं तो पूर्ण रूप से पृष्ठभूमि के बारे में आपको जानकारी दी है, कहाँ से उत्पन्न हुआ, कहाँ कहाँ विस्तार पूर्वक हुआ और ये इसका मीनिंग क्या है, अर्थ क्या है, और इसका महात्मा गांधी जो आंदोलन चला उसके साथ क्या रिलेशन है उसके बारे में चर्चा की है। अब इसमें देखते हैं दोस्तों, tana bhagat जो था, आंदोलन जो चला वो मुख्य रूप से समाज को अपने ओर आकर्षित करने के लिए, समाज को अपने ओर लाने के लिए, समाज में धार्मिक चीज़ों को बताने के लिए, धर्म को आगे बढ़ाने के लिए बात किया गया था। पूर्ण रूप से अगर देखें तो संस्कृतिकरण के बारे में बताया गया था, एकेश्वरवाद के बारे में बताया गया था। दोस्तों, इसमें देखेंगे पहला संस्कृतिकरण, दूसरा एकेश्वरवाद मतलब एक ईश्वर को मानने के लिए, तीसरा मांस मदिरा का सेवन नहीं करने के लिए, चौथा झूम की खेती पर वापसी होना, मतलब झूम की खेती से लोग धीरे धीरे भाग रहे थे वो वापस फिर आने के लिए इसमें बताया गया। पांचवा आदिवासी नृत्य नहीं करने के लिए इसमें आह्वान किया गया। दोस्तों, संस्कृतिकरण मुख्य रूप से धर्म के बारे में बताया गया। एकेश्वरवाद मतलब एक ईश्वर को मानिए, मांस मदिरा का सेवन नहीं कीजिए, झूम का खेती जो कर रहे थे वो वापसी फिर से कीजिए। उसके बाद आदिवासी नृत्य जो है उसे नहीं करने के लिए इस आंदोलन में मुख्य रूप से अपने समर्थकों को, अपने अनुयायियों को बताया गया। इस बात पे आप ध्यान रखेंगे। दोस्तों इसके साथ साथ आप देखेंगे कि मांस मदिरा का सेवन नहीं करना है, झूम की खेती करना है, ये जो मुख्य बातें आपको है आपको ध्यान रखना होगा दोस्तों। लेकिन आगे चल करके इस बात को मुख्य रूप से धीरे धीरे आगे प्रचार प्रसार तो होता है, जो प्रचार प्रसार करने के लिए दोस्तों इसके पीछे एक बात आपको और ध्यान रखना होगा, ये पूर्ण रूप से इसका कुड़ुक धर्म के नाम से ये जो है ताना भगत या टाना भगत नाम से जाना जाता था पहले, ठीक है, जो आदिवासी का एक तरह से मूल धर्म के रूप में जाना जाता है। दोस्तों कुछ जगह से लोग जो प्रचार प्रसार किए थे उसे आपको ध्यान रखना होगा, जैसे मांडर यहाँ से किया था शिबू भगत, ठीक है। उसके बाद सिसई से देवमनिया जो एक एक महिला थी। उसके बाद घाघरा से बलराम भगत, और देखिए मांडर से शिबू भगत जो प्रचार प्रसार किए, सिसई से देवमनिया एक महिला रहती है। उसके बाद घाघरा से बलराम भगत किए, उसके बाद भिखू भगत प्रचार प्रसार किए। कुल मिलाकर के इन सभी ने ताना भगत जो आंदोलन चल रहा था वो प्रचार प्रसार करने में इनका मुख्य भूमिका रहा। दोस्तों आगे चल करके जिस तरह से गौतम बुद्ध आप लोग जान रहे होंगे, गौतम बुद्ध आगे चल करके दो भाग में बढ़ जाता है, उसी तरह ये आंदोलन भी दो भाग में बढ़ जाता है। लेकिन उससे पहले क्या होता है, ताना भगत जो है उनका मुख्य नेतृत्वकर्ता भी बताए थे हम, जो jatra bhagat था वो 1916 ईस्वी में इसे अंग्रेज गिरफ्तार कर लेता है और गिरफ्तार करने के बाद इसे एक वर्ष सजा सुनाता है, ठीक है, एक वर्ष सजा सुनाता है। लेकिन शांति माहौल स्थापित करने के लिए एक शर्त रख करके इसे एक वर्ष से पहले छोड़ दिया जाता है। लेकिन लगभग रिहा होने के बाद लगभग दो महीना के बाद इनका jatra bhagat का मृत्यु हो जाता है, ठीक है। मृत्यु हो जाने के बाद आगे जो बताया मांडर से जो नेतृत्व कर रहे थे, मांडर का जो प्रचार कर रहे थे शिबू भगत, वो ताना आंदोलन या ताना आंदोलन का नेतृत्व करते के रूप में आते हैं बिखर करके, जो उस समय से चल रहा था एकेश्वरवाद, मांस मदिरा का प्रयोग नहीं करना है, धर्म का उत्थान करने के बाद चल रहा था। लेकिन यहाँ आगे चल करके जो मांडर से शिबू भगत स्वीकृति प्रदान कर देते हैं मांस मदिरा प्रयोग करने के लिए, ठीक है। इसलिए आगे चल कर के tana bhagat andolan जो है दो भाग में बढ़ जाता है। जो मांस मदिरा का प्रयोग करता है उसे जुलाहा भगत के नाम से जाना गया और जो शाकाहारी रहता है उसे अरुआ भगत, मतलब जो अरवा का सेवन करे, ठीक है, दो भाग में मुख्य रूप से बढ़ गया। देखिए यहाँ क्या कि जब उनका मृत्यु होता है Jatra Bhagat का, तो Jatra Bhagat का जो विचार था धीरे धीरे लोग जो है वो दो भाग में बांट दिए और दो भाग में बांटने के साथ जिस तरह से गौतम बुद्ध को आप देखे होंगे हीनयान और महायान के रूप में बढ़ जाता है, उसी तरह यहाँ आगे चल करके दो भाग में बढ़ जाता है। और मांडर से जो शिबू भगत जो नेतृत्व कर रहे होते हैं, जो प्रचार प्रसार कर रहे होते हैं, वो क्या करते हैं कि मांस मदिरा शराब वगैरह जो है वो सेवन करने के लिए स्वीकृति प्रदान कर देते हैं। और अंततः क्या होता है कि ये जो है दो पार्ट में बढ़ जाता है। जो मांस मदिरा जो का जो प्रयोग करता है वो उसे जुलाहा भगत के नाम से जाना जाता है और जो मांस वगैरह प्रयोग नहीं करता है उसे अरुआ भगत, मतलब जो अरवा का सेवन करता है उसे कहा गया मुख्य रूप से। आप यहाँ दोस्तों आगे चल कर के आप यहाँ देख रहे थे जब ये आंदोलन प्रारंभ हुआ था तो कुछ न कुछ पता चल रहा था, धार्मिक संबंधित से बातें, धर्म से संबंधित बातें, धर्म को उत्थान करने के लिए, समाज को एक करने के लिए बात चल रहा था। लेकिन धीरे धीरे आगे चल कर के क्या होता है, यहाँ जो है वो राजनीतिक विधि व्यवस्था से जुड़ जाता है। यहाँ राजनीति का धीरे धीरे आगे बात होने लगता है। आगे चल कर के पलामू तक ये पूरा बात फैलता है और पलामू के राजा के साथ धीरे धीरे संघर्ष होने लगता है, धीरे धीरे उसके साथ तनाव फैलने लगता है। दोस्तों ताना भगतों लोग को कुछ मांगे रहता है, जैसे स्वशासन का स्थापना, दूसरा जमीन कर, जमीन का कर समाप्त कर देना, तीसरा राजा के पद को समाप्त करना। इन सभी बातों को एक तरह से लिख करके राजा के पास रखा गया, वो पलामू के राजा पर रख-, रखा गया। लेकिन ये बातों पर किसी भी प्रकार का ध्यान नहीं दिया वहाँ का राजा, इसलिए तनाव उत्पन्न हो जाता है आगे चल करके यहाँ, ठीक है। इसके बाद धीरे धीरे करते करते तनाव उत्पन्न होता है तो आगे चल करके ताना भगत के कुछ आंदोलनकारियों को गिरफ्तार भी किया जाता है, गिरफ्तार करके जेल भी भेज दिया जाता है।
ठीक है, ये बात को आप ध्यान रखेंगे। दोस्तों इसके बाद ताना भक्तों लोगों ने फर्स्ट में ही बताया कि महात्मा गांधी के साथ इनका बहुत अच्छा रिलेशन रहा, बहुत अच्छा संबंध रहा, इसलिए इन्होंने कांग्रेस, उसमें कांग्रेस पार्टी बहुत पुरजोर से चल रहा था। तो स्टार्टिंग समय से आप देख रहे हैं महात्मा गांधी के साथ ताना भक्तों लोगों ने जुड़ गए थे, जो 1920 ईस्वी में असहयोग आंदोलन प्रारंभ हुआ था। तो 1921 ईस्वी में असहयोग आंदोलन करने का जो नेतृत्व किए थे ताना भक्तों का एक बहुत बड़ा नेता थे, बहुत अच्छा नेता थे, जिसका नाम था बुद्धू भगत। ठीक है, इन्होंने 1921 ईस्वी में असहयोग आंदोलन का नेतृत्व किए। उसके बाद 1922 ईस्वी में ताना भक्तों ने गया में कांग्रेस का अधिवेशन होता है, वहां जाकर के ताना भक्तों लोगों ने पूर्ण रूप से भाग लेते हैं। उसके बाद यहाँ तक ही सीमित नहीं रहते हैं। 1923 ईस्वी में नागपुर में कांग्रेस का अधिवेशन होता है, वहाँ जाकर के ताना भक्त लोग जो थे वहाँ जाकर के भाग लेते हैं। इसके अलावा दोस्तों ये सीमित नहीं बैठते हैं। 1930 ईस्वी में सरदार पटेल द्वारा कर नहीं देने के लिए आंदोलन चलाया जाता है। यहाँ भी ताना भक्त लोग जो थे वो सरदार पटेल को पूर्ण रूप से अपना सहयोग, अपना समर्थन देते हैं। उसके बाद 1940 ईस्वी में जब झारखंड में तिरपनवा रामगढ़ अधिवेशन होता है तो पूरे पुरजोर से टाना भक्तों लोग ने यहाँ आकर के इस सभा में शामिल होते हैं और महात्मा गांधी को उपहार के रूप में 400 रुपये की एक थैली के रूप में भेंट प्रदान किया जाता है। ठीक है, ये बात को आप ध्यान रखेंगे। दोस्तों कुल मिलाकर के इसमें दो चार बात आपको एग्जाम की दृष्टि से ध्यान रखना होगा कि नेतृत्व कौन कर रहे थे, उसके बाद दो भाग में बटा, तो पहला भाग क्या, क्या, क्या नाम था, दूसरा भाग का क्या नाम था और वो क्यों हुआ। पहला देखें कि ये धार्मिक से संबंधित था, लेकिन आगे चल करके राजनीतिक से जुड़ गया और इसमें राजनीतिक धीरे करके आगे चल कर कांग्रेस में ये सब जो है महात्मा गांधी के अनुसार, जैसे अहिंसा हो गया, सत्याग्रह हो गया। दोस्तों यहाँ जब सिद्धू भगत, यहाँ देख रहे हैं बुद्धू भगत, तो आगे चल करके यहाँ आंदोलन करने लगे और जहाँ भी मांस मदिरा शराब वगैरह का दुकान था वहाँ जा कर के आंदोलन करने लगे, वहाँ जा कर के इसे विरोध करने लगे। तो कहीं ना कहीं ये धर्म से संबंधित था, लेकिन आगे चल करके राजनीतिक से ये बातें पूरे जुड़ गया था। ये बात को आपको ध्यान रखना होगा। दोस्तों कुल मिलाकर के ताना भगत जो जनजातीय विद्रोह का एक बहुत अच्छा टॉपिक है जो एग्जाम में इससे क्वेश्चन आता ही है, इसलिए आप इसे ध्यान रखेंगे। दोस्तों मैं आशा करता हूँ ये टॉपिक आपको बहुत अच्छा से समझ, समझ में आया होगा, इसलिए आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और इसे एग्ज़ाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण समझ करके आप नोट बनाएं। और आज की क्लास हम यहीं समाप्त करते हैं, फिर मिलेंगे अगले क्लास में। धन्यवाद।